जैन फ्रेंट स्वावत है आप सभी का बहले भीव आईस एकेटमी के इस लूटूप प्लेटफरम पर उमीद करता हम आप सभी अच्छे होगे दोस्तों आज एक महतफों टॉपिक पर हम लो डिसकस करेंगे और वह टॉपिक है रीट फंडमेंटर राइट से समद्धी कुछ म इस स्टॉरी सेर करने का परियास करूंगा इस स्टॉरी को थोड़े सा ध्यान से समझने का परियास कीजिए का यह स्टॉरी आपकी जीवन के लिए बहुतों तुप हो सकता है एक सजन बेगती जो अपने जीवन से काफी परसान रहा करते थे वह हर बात में छुटी-छुट बातों के लेकर किसी पर गुस्ता हो जाना, अपने बातों को अलविज उपर रखने का परयास करना, इससे वह जिसके साथ भी उनका अगर मुलागात होता, सामने वाला इनसान उनसे प्रसान हो जाता। इनसान के साथ कभी बी अलविज एक गुस्तिक रूप में अपने आपको परजेंट करने का परयास करते हैं। एक समय की बात है, यह इनसान को कहीं जाना था, और जाने के लिए इनों ने एक कयब को बोग किया, और वा कयब चलाने वाला जो इनसान था, इनकी एज से उस कैब चलाने वाले इनसान की एज जाना थी। इन्हों जैसे आप सबको पता है कि जब आप कैप बुक करते हैं तो एक फर्मलिटी होती है और टी पी वगरा शेयर करना होता है आप सेयर कर देते हैं उसके बाद यह जो जो सियर अटो होता है वह चलने लगता है आपकी मन जित तक वह पर जाने का प्रयास करता है ऐसा ही हुआ, वह senior आदमी जो गाड़ी चला रहा था, गाड़ी चला रहा था, गाड़ी चलाते समय कुछी मेंटो के बाद एक wrong side में एक बाइक वाला सामने आता है, और अपनी गल्दी को मतलब accept करते हुए वह आगे की तरफ जाने करता है, जिससे हो सकता है कि जो चालक है, इनको थोड़ी सी समस्या होती है, चालक को कोई असर नहीं पड़ता है, और पीछे जो इनसान बैटे हैं, वह बड़बडाना सुरू कर देते हैं, कि देखिए इस परकार के इनसान को क्यों इसा हो रहा है, आजकल के जो नाव जुवक हैं, उनको किसी परकार की तबीजी न आगे निकल जाता है, थोड़ी दूर और आगे बढ़ता है, तब तक एक रॉंग साइड में एक कार वा लगाता है, कुछ ऐसे इनके सामने से बुजरता है, कि अगर थोड़ी सी मिसेंटेंडिनिंग हुआ, तो और दोनों कार एक दूसरे से टकरा जाते हैं, इस इस इस्ति वेकल ड्राइबर से पुछते हैं, कि एक बात बताएए, आपके समय में इतने सारे मैंने देखा कि दो इंसिडेंट हुए, एक बाइक वाले ने इससे रॉंग साइड में आया, और एक कार वाले ने तर लपक ऐसा हो गया, कि वो आपकी गारी को ठोक भी सबता था, लेकिन आपने कुछ नहीं उसका रेक किया, थोड़ा सा एस्माइल किये, और एस्माइल करने के बाद अपने आप गारी को नेरतर चलाते रहें, इस पर उस ड्राइबर ने एक मुस्कान के साथ क्या बेहतरीर उत्तर विया जिसका, आप इस बात को धिहान से सुनने का पर्यास करें उन्होंने कहा कि कभी आपने एक कचरे से लदे हुए ट्रॉक को देखा है, इन्होंने कहा हाँ देखे हैं, जो भी कचरा जो ट्रॉक के उपर हो जाते हैं, वो देखते हैं कि धिले-धिले किरते रहते हैं, उसी तरह इंसान है, इंसान अपने अगर जीवन में इतना ज़्य अगर blades करने लगे और उनकी जबात देने लगे हर एक आजमी की कलती को उनके ऊपर बताना सुरू करती है तो यकीन मानिक случае वाने आने समय में आपकी की सांतियां में ऑनकी जो एक ट्den पर वर हों कि मैसेज हों को उनका छलने का जो हुए है उनको उनहीं को मुगारब यानि आप अपने जीवन में बेवस्तित रूप के साथ निरनता चबते रहे जिनके जीवन में जिस परकार की इंसिडेंट हो रहे हैं इसके वज़से वो फ्रस्टेट रहते हैं तो हो सकता है कि आपके साथ वह इलीगल बेवहार कर सकते हैं और उस बेवहार के वज़से आप अपनी दिन चलिया को खराब न करें तो उमीद करते हैं कि आप एक छोटी सी कहानी से आप लोगोंने कुछ सीखा होगा चलिया है आज के सेसं को हम लोग स्टाइट करते हैं आज एक जाने का परयास करेंगे की यह रीड का होता है अब जैसे कि आप सभी को पता है क्यों लोग को पढ़ते हैं और fundamental right आपका एक constitution का एक right है, जो सबसे बड़ी right है, अधिकार है, जो आपके Britishness के समय में एक right आपको मुझूद नहीं थे, और लगभग article 12, sorry, constitution के part 3 में article 12 से लेकर के 25 लग, आपके fundamental right के जिक्र किया गया है, और उसमें लगभग कुछ ऐसे article है, जो अपवाद है fundamental right की, उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ उस article की जैसे right to equality, right to listen, right to life, इस परकार के जो fundamental right जो दिये गए हैं, और उस right का अगर उलंखन होता है, तो आप जिस article का परियोग करके, आप Supreme Court या High Court जाते हैं, उसी को read करा जाता है, उसे read के हम लोग यहाँ पर चर्चा क करने का परियास करेंगे, देखिए fundamental rights को protect करने के लिए लगपक हमारे समिधान में कुछ article mention है, जैसे आप रूग आप Article 13 से वाकिन है, आप Article 359 से वाकिन है, और Article 32 और Article 226 से वाकिन है, सबसे पहले Article 13 के बात करें, तो लगपक आप Article 13 में आपको भी पता ही हैं, उसमें इस प कानून बना ही नहीं सकती है, कि जो fundamental rights को खतम करें या काम करें, अगर कोई ऐसा कानून अगर बनता है, तो आपने आप जिरो हो जाएगा, और एक कानून ऐसा भी है, 13 के तहत, कि अगर 1950 के पहले के जो कानून है, जो British era के समय के कानून है, अगर वो कानून अभी के समय में प्रजेंट है, और वो आपके fundamental right का अगर हनन करते हैं, वो भी अपने आप खतम जाएगे, तो इससे आपको ऐसा लग गया होगे, कि article 13 आपके fundamental right का protection देता है, article 359 नहीं अस्वच तोर पर कहता है, कि emergency के सिवा fundamental right का वालुसक किसी भी परस्तिती में नहीं होना चाहिए, और article 32 इससे आप तो वाकिल होई गये, कि इसी का परियोग करके आप Supreme Court जा सकते हैं, जैसे अगर state है, आपको जाती धर्म लिंक के अधार पर अगर आपके साथ किसी परकार का भेद करता है, discrimination अगर करता है, तब आप article 32 का परियोग करके आप Supreme Court जा सकते हैं, और वहां से रीट ज तहट मिला है, वह article 226 का परियोग करके आप High Court जा सकते हैं, यह तो मतलब आप असान भासा में अगर समझने का परियास करें, तो यह है fundamental right को जो protect करते हैं, यह आपके संबेधान में आपके साथ करते हैं, अब यहां पर देखने वाली बात होती है, कि article 32 और 226, यह Supreme Court का है, और यह आपके High Court का है, अभी दोनों में अगर आपसे कभी कोई पूछ देता है कि दोनों में किसका अधिकार जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि article 32 का परियोग जब Supreme Court के लिए किया जाता है, तो सिर्फ और सिर्फ fundamental right के उलंगन के तवत ही आप Supreme Court जा सकते हैं, और रिट जा कामले के लिए वह article 226 के तवत, अगर कोई इनसान परियोग करकर रिट जारी करने के लिए High Court को बोज सकता है, उमीद करते हैं कि यह चीज़े आपको समझ में आ गई होगी, इन जेनर्मर्ट अगर देखा जाए, तो पांच परिकार के लिए mention यहाँ पर किये गया है, आपक इस सीच को थोड़ा सा अच्छे से समझने का परियास करते हैं, अब यह जितने सब्द हैं, आपको थोड़ा सा सब्द सुनने के बाद अजीब सा लग रहा होगा कि यह कैसे सब्द हैं, इस सारे सब्द जो है वो Latin word है, इस सारे Latin के कुछ English word होंगे, और उस English word को कैसे हम इसका English, यह Latin word है, अगर इसका English करें, इसका English होता है to have a body, इसका मतलब क्या है, कि जैसे माल लिजे, उधारन के रूप पर चीच को समझते हैं, कि एस्टेट ने किसी इनसान को अरेश्ट करके रखा है, और इनसान को अरेश्ट करने के बाद, वो निरंतर रखा है, लेकिन इसका अरेश्ट की जो सिमा है, वो इलीगल है, गलत है, या हमको ऐसा लग रहा है, कि जो इस सजा मेरे को मिली है, वो सजा के लायक मैं नहीं हूँ, मैं उस सजा से कम सजा जिलने के लिए तयार हूँ, इसना सजा मुझे नहीं मिलने चाहिए, आपने कोई जुर्म किया है, और जुर्म की सजा हो सकता है कि कम है, लेकिन उस जुर्म के लिए आपको लामा ओधी के लिए आपको अरेश्ट करके रखा गया हो, तो उस इस्तिती में आप तो मान के जलिए कि जो विट्टम है वो तो अरेश्टेड है, तो उसका कोई रिलेटिव, सुप्रेम कोट में ज Supreme Court में paste किया जाना और Supreme Court यह समझने का पर्यास करेगी कि क्या उस इनसान के साथ कुछ illegal बैवाल तो नहीं हो रहा है, उसका fundamental right का उलंकर तो नहीं हो रहा है, अगर उस इस्तिति में, अगर Supreme Court को ऐसा लगता है कि हाँ वहाँ पर कुछ illegal हुए रहे, तो उस इस्तिति में Supreme Court, हेवियस कारफस के तहट उस इंसान को आजाद करा सकता है एक छोटा सा केस है है आप पर एक रुदल साह वसेस इस्टेट आप देहा एं 1983 का केस है इसमें हुआ क्या था कि रुदल साह नाम का एक इंसान था उनकी जो भी सजा थी वह सजा को काट चुके थे उसके बाद उनको उनकी सजा को बढ़ा दिया गया था और वह सजा लगब चौदव साल जादा था इसको लेकर के इनके रिलेटिव ने सुप्रीम कोट में एक रिट पिटिशन के लिए अपिल किया कि आप हेवियस कारफस रिट को अपलाई करें और मेरे जो मौकिल हैं उन मौकिल को छुटका रच देने की परियास करें इस स्थिति में सुप्रीम कोट ने हिवियस कारफस का परयोग किया स्टडी किया और समझने का परियास किया कि आखिर मामला क्या है अब उस मामला को समझने के बाद सुप्रीम कोट को ऐसा लगा कि यहाँ पर इस इनसान ने अपनी सजा को काट लिया है इस इस्तिति में उसके साथ अभी इलीगल पनिस्मेंट को रहा है इसलिए सुप्रीम कोट ने इस रुदलजा को बाईजत बरिकरवा दिया उम्हींद करते हैं कि आपको इसीजी समझ में आगे होगा दूसरा यह है जिसको बोलते हैं हम लोग मेंडवस मेंडवस क्या होता है इसको समझेड़ा मेंडवस का मतलब होता है we command अब we command का मतलब यह है कि जैसे अस्वान भासा में मैं आप लोग को इस चीज को बताने का परियास करूँ तो लगब लगब कि अगर कोई पॉब्लिक सर्वेंट है अगर वह पॉब्लिक सर्वेंट अपना काम धंग से नहीं कर पाता है अपनी डूटी नहीं कर पाता है लेकिन यह फंडिक किसी बिसेस लोगों को ही जा रहा है जबकि यह राइट है हर एक लोगों को कि हाँ जो अर्टिकल बार के तब जो एस्टेट है और जो एस्टेट जो भी वर्क करेगी वह सब के लिए समान करेगी उस इस्टिती में अगर कोई पॉब्लिक सर्वेंट अगर कुछ काम करती है जिसे किसी दूसरे को उसके फंडमेंटर राइट का उलंकर होते हुए देखा जा सकता है उस इस्टिती में यह वहाँ की जो जुडिस्री होगी यह कमांड देगी कि आप अपना पॉब्लिक ड्यूटी अच्छे से करें ध्यान रखेगा इसको एक केस के माध्यम से समझने का परियास करते हैं गुजराथ एस्टेट फाइनांसियल कर्पोरेशन वर्सिस लोटस होटल 1983 का यही मामला है इसमें हुआ क्या था कि जो गुजराथ एस्टेट जो फाइनांसियल कर्पोरेशन है अबर लोटस होटल के बीच में एक एगरिमेंट चाहिन हुआ था अबर इसमें एक फाइनांसियल कर्पोरेशन ने एक कमिट किया था कि हम लोग आने वाजे समय में आप लोग कुछ फंडिंग करेंगे जिसे लोटस वोटल का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलब किया जा सके और लोटस वोटल का जो उद्देश से था वह एक पबलिक पबलिकली तोर पर एक एंगल से अगर देखा जाए उसका डेवलपमेंट करन लोगों कभी कांस हो सके पबलिक के हित के लिए इस होटल का नेरमार किया जाना था इस कर्णिशन को ले करके लगपक आने वाले समय में जो गुजराथ इस्टेट फैनांसियल करपोरोसर था आने वाले समय में यहां के जो कुछ जो पभी सर्वेंट थे इन्हों ने कुछ प्लान किया और प्लान करने के बाद इन्हों ने लोटस होटल को वह पेमिंट देने से मना कर दिया इस चीज़ को लेकर के लोटस होटल ने गुजराथ हाई कोट में एक पियाएल डाल दिया और पियाएल डालने के बाद गुजराथ हाई कोट ने पूरे कंडिशन को समझा और उसमें उन्होंने मैंडमस रिट का परियोग किया और उन्होंने बोला कि गुजराथ एस्टेट फाइनांसियल कर्पोरेशन एक आर्टिकल 12 के तहत यह एस्टेट है और जब एस्टेट है यहाँ पे तो लगभग लगभग इसके संबदी जितने अधिकारी हैं इनका एद उसमें बिद्दमान है उस इस्टिती में जो पॉब्लिक सर्वेंट है वह अपना ड्यूटी अच्छे से करें और इसके तहौर यहाँ पर गुजराथ इस्टेट फाइनांसियल कर्पोरेशन को जो एग्रिमेंट हुआ रहता है उस एग्रिमेंट को देने की बाद कही जाती तीसरा है जिसको बोलते हैं किया चाहे चाहे वह सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वह है वह अपने से मिचले वाले जो भी कोर्ट होंगे उनके द्वारा दिया गया जज्जमेंट का वह एग्रिव कर सकती है जैसे उधारण के रूप में हम मानते हैं कि किसी बिशेष परस्तिती में कोई निचला जिसे डिस्टिक कोट है और डिस्टिक कोट ने कोई गलत फैसला दे दिया और उस गलत फैसले में किसी इंसान का फंडामेंटल रैट का उलंग बना हो गया उस इस्तिती में आप सुपरीम कोट में या एक रिक्वेस्ट पिटिशन डाल सकते हैं कि सुपरीम कोट सिरिसरी रिप को जारी करें और जो डिस्टिक कोट ने जो फैसला दिया है उस फैसला को समझ करके उसका इस्टडी करके उसका जिदिस्टे रिव्यू करके यह जाच करे कि क्या वो फैसले रियल में वाकिब है अगर उस सिती में अगर फैसला गलत होती है डिस्टिक कोट की तो यहां पर सिरिसली का परेव करके सुप्रीम कोट या हाई कोट उस फैसले को निरस्त कर सकता है एक प्यारा साथ यहां पर एक केस है है एक करिपाक वर्सेस युनिया उफ इल्डिया, 1970 का केस है इसमें भी एसा ही हुआ था कि यहां के जो लोट पूर थे इनहों ने एक सजा के केस में इन्हों ने एक सजा मुकरर किया था और एक ही करीपाक ने इसको इस मामना को सुप्रीम कोट में ले गए और वहाँ पर इन्हों ने कुमिले सजा को इन्हों ने सुप्रीम कोट में या पील किया कि इसकी एक रिव्यू की जाए और रिव्यू में पाया गिया कि उस लोवर कूर्ट का फैसला जो था वो गलब था और महाँ पर सुप्रिम कूर्ट के तहट एके करीपाथ को महाँ पर इंसाफ मेला उमीद करता है कि आपको इस चीज़े के लिए हो जाने चाहिए उसके बाद होता है कि प और लोवर कूर्ट अभी फैसला सुनाना के पक्ष में सुनाया नहीं है सुनाने वाला वह सकता ही कि डेट मिलती है कि आने वाले 4 दिन के बाद इस फैसला मिलना है और आपको पता है कि आप इस किस में हारने वाले हैं और आपको पता है कि आपका opposition जो वकील है, पार्टी है वह आपसे मजबूत पड़ रहा है और आप एक legal है लेकिन वह illegal work के साथ ही आप पे भारी पड़ रहा है और आपको पता है कि इसका फैसला आपके against आने वाल है उस इस्तिति में आप Supreme Court में एक PIL डाल सकते हैं और Supreme Court से पोरेविजन का रिट जारी करने की बात कर सकते हैं तो उमीद करते हैं कि पोरेविजन और सेरिसरी का क्या रिट है आप इस चीट को इंटरलिंग कर पा रहा होंगी और नास चाहिए जिसको बोलते है QRTO इसका इंगलिस जो होता है इसको कैसे समझे कि अगर कोई public servant है अगर वा public servant हो सकता है कि जो बें आने से पहले कुछ गलत किया है यानि उस जिससे आप बहुत सारे exam उबरते करके आप officer बनते हैं हो सकता है कि आप उस exam में कुछ गलत करके उस officer बनें या आप जिस post पर है उस post के लायक आप है ही नहीं इन सारी condition के लिए QVaranto Supreme Court जारी करता है यह जाच करता है कि जो भी public servant जो है क्या वो public servant उस seat पर बैटे है उस seat के लायक है या नहीं अगर उस seat के लायक अगर वो नहीं है तो QVaranto के तफ़त उनको dismiss कर दिया जाता है तो उमीद करते हैं कि आपको आज का यह class आपको बेहतरी तरीका से समझ में आया होगा यह है रिट जो इन जेनरल बहुत समझ्या खड़ी करती है समझने में मैं ऐसा उमीद करता हूँ कि मैंने इन सारे पाचो रिट को बहुत आसान भासा में आप लोग को समझाने का परियास किया है अगर वीडियो आपको समझ में आ रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजिए अगर चैनल पर नए है तो आप जरूर बेल आइकन को दबाईए कि ताकि निरंतर आपको वीडियो आपको मिलते रहे करेंट अफ्याद इंडियान पॉलिटी जोगराफी हिस्ट्री जो भी अफडेट होते हैं वो मेरे द्वारा आप लोग के समझ आपको यह वीडियो समझ में आया हूँगे तब तक दीजिए इजाज़त मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक जायद